नमस्कार मित्रों, मैं हूं आपकी अपनी उमाश्री, DrUmashree। मेरे चैनल DrUmashree में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आशा करती हूं आप प्रसन्नता से होंगे और भगवान श्री राम की कृपा आप पर बरस रही होगी। प्रभु श्री राम के हम सब भक्त हैं और हनुमान जी राम भक्त हैं। हनुमान जी को राम भक्त अगर कहा जाता है तो वो बिल्कुल प्रसन्न होते हैं, बहुत प्रसन्न होते हैं। इसके अलावा एक मंत्र भी है, जैसे आप चैंटिंग करेंगे ना एक माला, तो 108 मन के होते हैं एक माला में, और आपको जपना है ओम श्री राम दूताय नमः, या ओम न, नहीं भी लगाना चाहो तो श्री राम दूताय नमः है। इस मंत्र की माला जपो। इस मंत्र के जाप से हनुमान जी बेहद प्रसन्न होते हैं, क्योंकि वो अपनी राम की भक्ति में लीन होते हैं। मित्रों, मेरा चैनल DrUmashree के नाम से है, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। हनुमान जी आज भी शाश्वत हैं। हनुमान जी को वरदान मिला था कि कलयुग में भी उनका अस्तित्व रहेगा और यही कारण है कि हनुमान जी का वजूद आज भी है। इसीलिए हनुमान जयंती नहीं बल्कि हनुमान जन्मोत्सव की हार्दिक आपको बधाई देती हूँ मैं। हनुमान जी को राम भक्ति के अलावा जो चीज़ें प्रिय हैं अगर उन, वो उनको अर्पित की जाएं इस दिन, तो आपका मंगल ही मंगल होता है। और मंगलवार है देखो ना आज, और हनुमान जी का वार है, तो ये काम आपको ज़रूर करना चाहिए। अगर आप अकेलापन महसूस कर रहे हैं तो इस तरह की प्रतिमा पहाड़ उठाए हुए हनुमान जी को अपने घर में ज़रूर स्थान देवें। मूर्ति अधिक विशाल ना हो, छोटी हो, जैसे आप ये देख रहे हैं ऐसी भी मूर्ति रख सकते हैं। इसके अलावा तस्वीर भी रख सकते हैं। पहाड़ उठाए हुए हनुमान जी की तस्वीर अकेले व्यक्ति को सहारा देती है। जिनका परिवार है वो भी रख सकते हैं, लेकिन हनुमान जी की कृपा से सब भय दूर होते हैं। हनुमान जी को चोला चढ़ाना बहुत शुभ माना जाता है। चोला उसे कहते हैं कि सिंदूर चढ़ाया जाए। अब जिस मंदिर में भी आप जाते हैं उस मंदिर में मूर्ति के साइज़ को देखकर ही सिंदूर चढ़ाएं। सिंदूर है, चमेली का तेल है और वर्क, ये चोला चढ़ाना कहा जाता है इसको। और हनुमान जी को लौंग वाला पान भी विशेष प्रिय है। लौंग वाला पान अगर उनको चढ़ाया जाता है तो आपकी सबको सभी मनोकामनाएं हनुमान जी पूर्ण करते हैं और हनुमान जी का को आपका आशीर हनुमान जी का आशीर्वाद आपको मिलता है। तो ये वीडियो आपको कैसी लगी अवश्य ही बताना। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मेरे चैनल का नाम है DrUmashree।